सिरसा जी मेरे साथ जुड़ गए हैं। सिरसा जी, आप एक राजनीतिक व्यक्ति हैं और इतने बड़े अकाली दल के नेता हैं, आप नंबर टू नंबर थ्री के नेता हैं अकाली दल में। क्यों आपको लगा कि आप एनसीबी के पास जाएं और इसकी जांच करें? रिया जी, आपके सवाल का जवाब सिरसा जी दे रहे हैं क्योंकि उन्होंने जांच की मांग की है, मैं उनसे ही समझता हूं।
ठीक है।
सिरसा जी,
मैं रिया जी की बात सुन रहा था। रिया जी, जब कोई आदमी पब्लिक डोमेन में होता है, उनको उनकी जवाबदाही देश के और प्रति लोगों के होती है। पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि करण जौहर हों या दीपिका पादुकोण हों, वो कोई बिजनेसमैन नहीं है, वो कोई निजी मैन नहीं, वो एक पब्लिक फिगर हैं और पब्लिक उनको फॉलो करती है as their icon, national icon है वो। और वो अब आप, मैं आपको दो तीन बातें बताता हूँ जो शायद रिया जी को अभी तक पता नहीं है। विक्की कौशल ने खुद ये कन्फेस किया कि ये वीडियो मैंने तीन चार बार करण जौहर ने बनाई, बन नहीं रही थी। ये कोई मूवी नहीं थी, ये वीडियो थी। क्यों नहीं बन रही थी? क्योंकि बार बार कोई ना कोई ड्रग्स करता उसमें दिख रहा था। अब जब चौथी बार बनाई तो करण जौहर ने भी ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वहाँ पे जो वीडियो बना रहा है वो कोकीन पड़ी दिख जाएगी, क्योंकि तो सब कुछ अपनी तरफ से ठीक ठाक करके बना रहा था। और तीस दूसरी बात, कलाकार हैं, आपने अगर उनको देखा हो तो जैसे ही विक्की, आप आप बोलने दीजिए रिया जी, आप तो
ये आप कह रहे हैं कि विकी कौशल ने कहा है, ये विकी कौशल ने कहा है आपका मतलब?
रिया जी सुन लीजिए, सुन लीजिए, मनजिंदर जी बहुत ही सीनियर लीडर हैं, बहुत ही सीनियर लीडर।
काफ़ी देर से बोल रहे थे, आप काफ़ी देर से बोल रहे थे, सुनने की आदत डालिए, सुनेंगे तो ही पता चलेगा ना।
सिरसा जी,
सुनिए सुनिए, दूसरी बात, जब आप कलाकार हैं और कलाकार के ऊपर कैमरा आता है तो उसको पता है वो अपना नाक इसलिए साफ कर रहे हैं क्योंकि वो उससे पहले स्निफ करके हटे हैं।
कहिए। हम्म।
तीसरी बात, अगर आप देखेंगे तो उसके बाद जो स्निफ करने वाले के साथ बैठा वो पीछे छुपा रहा है। मुझे नहीं लगता कि किसी भी आदमी को जब पार्टी चल रही है तो कुछ छुपाने की ज़रूरत पड़ेगी। एंड लास्टली एंड फाइनली, अब मैं तो मानकर चलता हूं कि हर आदमी को जब तक प्रूव ना किया जाए वो गिल्टी नहीं हो सकता, वो गुनाहगार नहीं हो सकता और हर एक को बेनिफिट ऑफ डाउट है। अब आप रिया जी मुझे एक बात बता दें कि अगर यही वीडियो कुछ पॉलिटिशियंस की एक पार्टी की एक एक पॉलिटिकल पार्टी की वीडियो बनी होती और उसी तरह लोग यहाँ पर बैठे होते तो क्या आप लोग ये सवाल करके देश उनसे सवाल नहीं पूछता, उनसे पूछता?
हम्म।
और लास्टली मैं आपको एक बात और बताऊं, मैंने ना तो कहा कि इनको जेल में डालो, ना तो मैंने कहा कि इन पे मुकदमे दर्ज, मैंने तो कहा इस केस को इन्वेस्टिगेट करो, इसकी छानबीन होनी चाहिए। तो फिर छानबीन से महाराष्ट्र की पुलिस क्यों भागी? मुंबई की पुलिस को ऐसी क्या प्रॉब्लम हुई जो एक इलेक्टेड एमएलए के लेटरेट पे दी हुई लेटर के बावजूद छानबीन करने की जरूरत नहीं समझी?
पुलिस का, पुलिस का क्या काम है इसमें? एनसीबी का काम है सर, एनसीबी का काम है, एनसीबी ने काम क्यों नहीं किया?
आप सुनिए जी, आप सुनिए जी,
Rhea Chakraborty, रिया डिसूजा जी, आप समझिए, पहले
ये एनसीबी का काम था,
आप सुनिए जी, आप
प्रोसीजर समझ लीजिए
एनसीबी ने काम किया।
सुनने, आप तो सुनने के लिए आए नहीं ना यहाँ पे, आप सुनने के लिए आए नहीं यहाँ पे।
रिया जी। पहला ज्यूरिडिक्शन मुंबई का बनता है, एनसीबी बाद में आती है, एनसीबी लोकल की चीज इन्वेस्टिगेट नहीं करती है रिया जी, समझिए।
नहीं रिया जी, हमने तो एनसीबी को कंप्लेंट की नहीं थी।
एनसी एनसीबी को तो हमने तब कंप्लेंट की जब ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन के अंदर Rhea Chakraborty के केसेस के अंदर जो बात मैं एक साल से चला चला के कह रहा था, रिमाइंडर भेज रहा था और मुंबई पुलिस नहीं सुन रही थी, ये तो मैंने अब जाके एनसीबी का दरवाज़ा खटखटाया कि देखिए जो बात मैं पहले कह रहा था एक साल से, अगर आपने हमारी बात को माना होता मुंबई पुलिस ने तो ये Sushant Singh Rajput का केस नहीं होता। लेकिन कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, अभी भी आप इसकी कार्रवाई करिए क्योंकि आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। तो मैं आपसे ये आग्रह करता हूं कि आप इस केस को भी इन्वेस्टिगेट किया। आज भी मैंने ये नहीं कहा कि करण जौहर को जेल में डाल दीजिए या दीपिका, मैं आज भी नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं इसकी इन्वेस्टिगेशन। और लास्टली मैं आपको ये बड़े शब्द अपनी कन्विक्शन के साथ कहना चाहता हूं, अगर मैं गलत हूं उनमें से कोई कोई बोलता क्यों नहीं? क्योंकि गलत वो हैं, गलत मैं नहीं हूं। और अगर एनसीबी उनको तो खुद कहना चाहिए था, क्योंकि इतने बड़े इल्जाम लग रहे हैं कुछ बॉलीवुड के कुछ लोगों के ऊपर और हमारी वीडियो भी जनतक हो रही है और पहले भी हुई थी, चलो तब तो हमसे गलती हुई, आज हम कहते हैं बिल्कुल इस वीडियो को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और जहां भी हमारी जरूरत पड़ेगी हम सामने आके आपको सहयोग देंगे।
सर आप कह रहे हैं कि आप इल्जाम नहीं डाल रहे हो, फिर भी आप बोल रहे हो कि वो गलत है।
तो आप नेशनल आइकॉन हैं जी।
आप एक बात पे टिके रहिए ना, आप पहले बोल रहे हो कि आ, मैं आप इल्जाम नहीं डाल रहे हो करण जौहर पे, दीपिका पे, मगर आप फिर भी कह रहे हो कि वो गलत है।
वो भाग क्यों रहे हैं? वो गलत इसलिए क्योंकि भाग रहे हैं, भाग रहे हैं वो,
आप एक बात पे टिके रहिए,
नहीं
सफाई तो नहीं
आप आप दोनों दोनों
नहीं, उन्होंने कहीं गलत नहीं कहा रिया जी,
इसलिए क्योंकि भाग रहे
जगह पे क्या कर
कहीं गलत नहीं कहा।
हैं वो।
मैं शुभ्रा के पास चलता हूं, वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि इन्वेस्टिगेट हो जाए, तब भी इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ था, अब एनसीबी इन्वेस्टिगेट कर ले, वो सिर्फ इतना कह रहे हैं, वो किसी पे इल्जाम नहीं डाल रहे हैं।
मैं तो टिका हूं रिया जी, कोई बात नहीं।
जिस, जिस बात को लेकर मनोज मुकेश खन्ना जी को कंफ्यूजन हुआ था, शायद मेरे, मेरे यहाँ वेबसाइट पे कुछ गलत डाला हो।
आप अभी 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 इनकी मुंह से ये निकला है कि वो गलत है, इसलिए